नमस्कार दोसों आप शुबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आप शुबी को बता दी कि कल शुबा के 8 बचकर 13 मिनट के बाशी आप शुबी की जूरकाल में होने वाले हैं बहुती बढ़ा चमतकार जिहां दोसों दोसों आप शिवी को बता दी कि कल शुबा आठ बज कर तेहरा मिनट के बाश्य माभवानी का अश्य मश्रबाद आप शिवी के कुंडली में पढ़ने वाली है जिहां दोसों जिनके कारण आप शिवी की जुनकाल में बहुती बड़े बड़े चमतकार होने वाले हैं माभवानी के शिरबाशे कल शे आप शिवी की जुनकाल में कुछ यसे बड़े गटनाए होंगी कुछ यसे बड़े बड़े बदलाव होने वाले हैं जिनने जानकर आप शिवी का दिमाग हिल जाएगा, मन खुश हो जाएगा, जिहां दोसों आप शिवी को बता दें कि कल शुबा के आठ बच कर तेरह मिनट के बाशी, आप शिवी की जुनकाल में माभवानी का एशा अशिरबात प्राप्त होने वाले हैं, कि दोसों आप बिस्ति होती है, तो दोसों में अच्छे फलों की प्राप्ति होती है, और जब गरहों के असे बिस्ति बन जाए, जब गरहों में कुछ कष्टियों का दिर्मान हो जाए, तो दोसों हमारी जुनकाल में बहुत ज्यादा शंकर शमश्याएं च्छाने लगती है, पल में बना वाली है कुणकोंशी नई चमतकार मां भवानी के शिर्बाश्य आप शिविक के जिवनकाल में होने वाले हैं दोस्तों जानने के लिए आज के इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्याशी देखिएगा जिया दोस्तों दोस्तों आप शिविक को बता है और अच्छे कारी करते हैं दोस्तों आप शिविक को बता दिन के शिविक महत पुन शमयों को बिल्कुली आप ध्यान शेजाने मत देजिएगा यह उस में आपको कुछ विसेज बातों का ध्यान रखना है ताकि दोस्तों मांभवानी का शिविक के जनकाल में शदेग पर पहले दोस्तों जो भी माभवाने के शच्चे भगते हैं वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में शच्चे मन से जय माभवाने जरू लिखेगा शाथी चैनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा तो आई दोस्तों बा आप द्यांशी देखिएगा जया दोस्तों दोस्तों आप शिवी को बता दें कि भगवान श्री किष्ण कहते हैं कि भाई की उर्जा भाई को नो मारा जा शकता है नो जीता जा शकता है केवल समझा जा सकता है केवल समझी रुपान तरन लाती है अगर तुम अपने भाई क जितने की कोशिश करोगे तो ये दबा रहेगा उनसे कुछ शुलजेगा नहीं बलकि चीजें और उलत जाएंगी जब भाई उठे तो तुम उशे दबा शक्ते हो भाई को जितने का यही अर्थ है भाई को तुम दबा शक्ते हो तुमने कभी देखा भाई के शमे तुमने एक से बड़ी व्रजा जाती है वे दोनों एकी व्रजा के दो आयाम है क्रोध आकर्मक है और भय अनाकर्मक है भय है क्रोध की नकार्तमक आवस्ता और क्रोध है भय की शिकार्तमक आवस्ता जब तुम क्रोध में होती हो तो तुम में कितनी ताकत आजाती है उर्जा भर जाती है जब तुम क्रोध में होती हो तो एक बड़ी श्री चट्टान को उठा कर भ हो शमझ में आई हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा श्री लाइक जरू किजिएगा और इनके लिए कमेंट बॉक्स में दें जैस रिकिष्णा राधी राधी तो आई दोस्तों से के शाथ बात करते हैं कि कल शुबह के 8 बचकर 13 मिनिट के बाशी माभवानी के कौन-कौन से बड़े चमतकार होने वाले हैं इन शभी की महत्तपुन जनकार देंगे तो दोस्तों वीडियो को मिश करने की गलती ना करें और शुरूच लेकर अंत तक दिहान शी दिखिएगा तो आई दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार शी दोस्तों याश्रमें दो चित पईड़ां भी हाशल होंगे दोस्तों यह अवर्ग को अपने भुष को लेकर ज्यादा शक्रियों और गंभी रहने की आवश्यक्ता होंगी इसको प्रांद याश्रमें गराब की शावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों याश्रमें किसी मित्र के शाथ काहस्यों हो सकती है याश्रमें धहरे और शायम के शाथ काम लें वहान या फिर किशी महेंगे इलक्ट्रोनिक उप्रण को खराब करने के उजश्य आपके शामने खर्चे भी आ शक्ते हैं दोस्तों कोई भी यात्रा करते शुमें बहुत अधिक शावधनी ब्रतनी क्या शक्ता होंग इसको पराण दोस्तों याश्रमें आपके शिमें याश्में आपके शावधने के मुताबित होने के वज़शे आपको आनन बी मिलेगा परिवारропत होगा परेशेस शम justement कोई खाष खबर वह याश्में आपको मिल सकती है जिनकी वज़शे परिवार में आनन बातरण बना कोई शमय से चले आरे तनाव शे आपको राहत मिलेगी तदा पूना घर की शुक से उदावे संबन्दी जरुतें पूरी करने का आपका जो पूरा परयाशश में रहेगा दोस्तों आई की नवे शुरोत भी यह शमय बनने की शमाना बन रही है दोस्तों यह शमय अधित्तम वश्ता के कारण आप घर पर आराम नहीं करेंगे दोस्तों यह शमय शंतान की वज़ाशे कोई चिंता भी आपके उपर रह सकती है प्रन्तों दोस्तों यह शमय गुपसी की बजाए शांती पून तरीके से समस्या कहल निकाले यह आपके लिए ज्यादा उचित रहेगा नकार्थमक विचारों को हावी यह शमय अपने उपर नहीं होने दें इस गुपरान दोस्तों यह शमय काम में गती प्राप्त करने की आपकी एक्छा होने के बावजुद भी आप यह में मन चाहा गती अपने काम में नहीं लेपाएंगे दोस्तों यह में काम आखरी वक्त तक नहीं होंगे लेकिन अंत में शारी चीजें आपके मन के मुदाबित होने वाली है इसलिए दोस्तों सेयम रखना आपके रिज़र्य होगा मित्र परिवार की वज़ाशी आपकी यश्मी चिंता बढ़ सकती है शाथी दोस्तों यश्मी प्रॉप्टी के सेल परचे सम्मदी कोई योजना बन रही है तो तूरंद उस पर अमल करें यश्मी गराश दिदियां आपकी पख्ष में है आपको निस्वी दी शफलता की प्राप्ती होगी दोस्तों धार्मिक तता द्यात्मिक गतिदियों के प्रती आपको यश्मी रुजान बढ़ेगा आत्मिक उधान करेगा दोस्तों ये जवापके लिए शमय होगी घर में किशी बात को लेकर कला की स्थितिव पन हो शकती है दोस्तों शंतान की गतिदियों पर भी कड़ी नजर रखने की आपको अवश्य रता होंगी दोस्तों मामा पक्ष के शाथ अपने शमन्नों को मदूर बना कर रखें ये शमय अनाव शे यात्रा के अस्तिद रखने की आपको जरत होंगी इसको पराण दोस्तों ये शमय आपके लिए जुसे मोहँगे अधिकतर वक्त अकली गुजारनी की वज़े आपके अंदर अकला पन का डढ़ बराय दोस्तों याश्मे आपको अपने व्यक्तिकत दाइरे से बाहर निकल कर लोगों के शाथ शमन सुधारने की कोशिश करने होगी नए कामों को करने से आप कोशिश करेंगे दोस्तों याश्मे जिनकी वज़शे आपका ज्यान भी बढ़ेगा नए अनुभा भी आपको याश्म प्राप्त होंगे इसकुर्पान दोस्तों यह मैं आपके लिए रहेंगे कोई भूमे शंपति की खरदारी शमंदी रूप रिखा भी रिष्टों की मजबुती को बढ़ाने में आपका यश्मे बिश्य योगदान रहेगा इश्कुपान दोस्तों ये शमय शंतान शमंदी किशी नकार्तमक बात को लेकर घर के वातारों में कुछ उदास्ची भी चाही रहेगी प्रन्तों दोस्तों अपने श्वयोग दोवारा शमस्याओं को सुल जाने की आप कोशी करें जो किम परिकारियों शो ये शमी दूर रहें बाईयों को भी भौती गुवापिर भावनोतों गुरुप शे कापी हद तक मदद की जरत पर सकती है इश्कुपान दोस्तों ये शमय आपके लिए शमय होगी दोस्तों अभी तक लीवी मेहनत का फल ये शमी दिखेगा फिलाल दोस्तों हर कोई बात आपके उजना के मुदाबित होने वाली है इसलिए दोस्तों वेर्थ के चिंता को छोड़ कर ये शमय काम पर अधिक ध्यान देने की आवश्क्ता होगी छोटी प्रगती भी आपको ये शमय बड़ा अनंद प्राप्त करवाएगा वह दोस्तों ये शमय अगर आपकी केरियर घ्यानि वायुशाय को लेकर बात दें तो दोस्तों ये शमय वायुशाय में किसी भी तरकी साहिदारी के लिये शमय उत्तम है दिन के दूसरे पक्ष में इस्तियान अत्य अनुकूल हो जाएंगी परन्तु दोस्तों कारेस्टल की आंतरिक इस्तिती में कुछ बदलाव लाने की जड़तों होंगी दोस्तों याशो में करमचारियों के शाथ भी उचित समाज़ेश बना रहेगा इसको परना दोस्तों याशो में आपके केरेर के लिए जिसमें होंगे दोस्तों आपको बता दें कि कारी चितर में वही पारिक मंदी के वज़शे थोड़ी सी चिंता भी रहेगी याशो में काम करने की प्रणाली में बहुत कुछ परिवर्टन लाने के आउशकता होंगी दोस्तों नोकरी पेशा व्यक्तियों को भी कोई अंचाहा कारी करने की वज़शे दिक्कत का शमना करना पड़ेगा इसको प्राण दोस्तों याशो में आपके लव लाइप के लिए जो समय होंगे कभी कभी आपका उत्तेजित सोभाव आपके दमपते जीवन में तुनाव उत्पन कर देता है दोस्तों याशो में भावकता पुन वैवार रक्षने चे घर का माहल पुना शुधर जाएगा दोस्तों याशो में आपके लव लाइप के लिए जो समय होंगे अपने विचारों को याशो में शकार्थमक बना कर रखें ये आपके लिए जरूरी होंगे इस गुर्ण दोस्तों याशो में बता दें आपका भागिशाली रंगरेगा शपेद और भागिशाली अंकरेगा आठ